दोस्तो अगर आप भी अक्सर पटेल और अस्विन को एक बहतरीन खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो पर लाइप जरू कीजिएगा दोस्तो जब फ्लॉफ हो गए तो भारती क्रिकट टीम के सभी खिलाडी तब अक्सर पटेल ने अश्विन के साथ मिलकर आश्टीले टीम की कबारी तोड डाली और दोस्तो खास तोर पर कैसे अक्सर पटेल ने दो गेंदों में दो चक्के जड़तर सब को हिला करी रख दिया दोस्तो आपको उनकी बैटिंग का पूरा वीडियो दिखाएंगे बने रहें वीडियो में अन तक दोस्तो भारत और आश्टीले के टीम के बीच में चल रहे इस सिरीज के दूसरे टेस्ट मैच दूसरे दिन के खेल में जब सभी भारते खिलाडी फ्लॉप हो रहे थे तो हमारे ऐल रोंडर ने आश्टीले टीम को पाट पड़ा दिया और दोस्तों दूसरे दिन का खेल दिल्ली के मैधान में जब शुरू हुआ तो शुरूआ भारते क्रिकट टीम के पक्ष में नहीं बलकी हमारे खिलाफ चली गई वो चाहें केल राउल हो चाहें रोईच सर्मा हो चेते स्वर पुजारा या फिर सिरे सही और क्यों ना हो और दोस्तों बड़ा जटका इंडिया को तब लगा जब 44 रण के स्कोर पर भारते क्रिकट टीम का महान और दिगज खिलाडी विराट कोली का भी विकट गिर गया विराट कोली का आउट होना भारत के लिए बहुत बड़ा जटका था जड़ेया का भी मुविमेंटन टूटा और वो भी आउट हो गई 26 रण के स्कोर पर दोस्तों जड़ेया भी पवेलियन में जा पहुँचे दोस्तों बल्लेबाजी की कमान केस भारत के हातों में थी लेकिन वो भी कुछ ना कर सके अब दोस्तों टीम का सारा दारोंधार रविंचन, अस्विन और अक्षर पटेल के हातों में था और दोनों ने आश्टेलियाई टीम को अपने बल्ले से ऐसा पाठ बढ़ाया जो कभी कंगारू भुला भी नहीं पाएंगे दोस्तों अक्षर पटेल और अस्विन ने मिलकर भारत के टीम को समाला और अश्टेलियाई टीम पर पूरी तरह हावी हो गई अक्षर पटेल ने ऐसी धमागदर पारी खेली कि सारा हिंदुस्तान उनका दिवाना हो गया दोस्तों अक्षर पटेल ने 115 गेंदों में 9 चोके और 3 भ्याना छको की मदद से 74 रन की पारी खेली और अस्विन ने भी अक्षर का साथ निवाते हुए 71 गेंदों में 5 चोके की मदद से 37 रन मनाई खेल दोस्तों अगर आपको भी अस्विन की बल्लेवाजी और अक्षर पटेल की चोत्तर रन की धमागदर पारी अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा